नमस्कार दोस्तों, जैसा कि सभी लोग कहते हैं कि किस्मत हमारे साथ बहुत बुरा बर्ताव करती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। जब जब आप असफल होते हैं, जब जब आपके जीवन में कष्ट और परेशानियाँ आती हैं, तो कुदरत आपको संवारने के लिए आती है, आपको तराशने के लिए आती है <clears throat> और आपको एक ऐसा मानव बनाना चाहती है कि भविष्य में आने वाली कितनी भी परेशानियाँ क्यों ना हो, आप चुटकियों में उसको सॉल्व कर दें, सही कर दें। कहते हैं ना, प्रकृति खुद रास्ता देती है। अगर आप अपने आप को प्रूव करना है तो आप संघर्ष और चुनौतियों को स्वीकार करिए। जब आप संघर्ष और चुनौतियों को स्वीकार करके आगे बढ़ते हैं तो आप हर असंभव कार्य को करने में सक्षम हो जाते हैं। बार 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 असफल होना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि प्रत्येक असफलता से हमें कुछ न कुछ ऐसे गुरु मंत्र मिलते हैं कि हम उसको आगे के प्लान में अप्लाई करके अपने आप को और प्रूव कर सकें और जो अचीवमेंट हम चाहते हैं, जो टारगेट, गोल, एम हम चाहते हैं, वो हमें निश्चित ही मिल जाता है हंड्रेड परसेंट। प्रकृति अगर चाहे तो पत्थर पर भी पे भी पौधे उगा सकती है। आपने देखा होगा कुछ कुछ प्लांट्स <clears throat> पत्थर पर पे भी उग जाते हैं, क्योंकि अगर प्रकृति चाहे और जुनून हो तो स्वयं प्रकृति भी रास्ता दे देती है और रास्ता छोड़ देती है। लेकिन उससे पहले प्रकृति खुद जंग लड़ती है उस व्यक्ति के साथ, उस व्यक्ति को बहुत परेशान करती है, क्योंकि वो उस व्यक्ति को एक अच्छा इंसान बनाना चाहती है जिससे कि वह चुनौतियों को एक्सेप्ट कर सके। मन में ठान लो तो कुदरत स्वयं आपको रास्ता भी देती है। और आपने देखा होगा, अगर किसी कार्य के प्रति आपकी दृढ़ इच्छा है और आप पूरे जुनून से ही, ताकत से, अपने माइंड से और एक रणनीति बना करके आगे बढ़ते हैं तो आप उस कार्य को निश्चित ही पूर्ण कर लेते हो। खुद मझदार में होकर भी जो औरों का साहिल होता है, ईश्वर जिम्मेदारी उसी को देता है जो निभाने के काबिल होता है। देखो, अगर कोई व्यक्ति किसी पद पे है, प्रतिष्ठा पे है, तो निश्चित है भगवान ने कुछ सोच समझ करके है उसको वो पद दिया है, क्योंकि वो उस पद पे की गरिमा को रखते हुए उससे संबंधित कार्यों को बखूबी निभाए और जनहित में, समाज सेवा में अपनी पूर्ण भूमिका सहयोग दें, जिससे कि प्रत्येक व्यक्ति का व्यक्तित्व ऊँचा हो सके और उसको किसी न किसी रूप में बेनिफिट पहुँच सके। तो हमें जब भी कोई समस्या हमारे सामने आती है ना तो हमें निराश नहीं होना चाहिए, बल्कि बार बार सफल प्रयास करने चाहिए अपने आप को और अधिक ऊर्जावान बनाने के लिए और ऊर्जावान बनने से हम अपने उस टारगेट को अचीव कर पाते हैं। Thanks.